आपका स्वागत है टाइम PLACEMENT में। आज हम समझा देंगे आपको जॉब इन्फॉर्मेशन के बारे में, एजुकेशन इन्फॉर्मेशन के बारे में और एक्सपीरियंस एंड फ्रेशर के बारे में और उसके बाद में सैलरी इन्फॉर्मेशन के बारे में, जॉब लोकेशन में, उसके बाद में आपको लास्ट पे एप्लीकेशन प्रोसेस कैसे करना है वो सब डिटेल्स आज हम आपको देंगे। तो इससे पहले आपको जानने की बात ये है कि टाइम PLACEMENT है ये कभी किसी एम्प्लॉय को कॉल नहीं करते। अगर आपके पास किसी की भी कॉल आ जाती है उसमें टाइम PLACEMENT की कोई जिम्मेदारी नहीं रहता है। तो आपको पहले ही जानकारी हर बार हमने दे देता है कि कई एम्प्लॉय के पास कॉल आ जाती है तो उसमें हमारी PLACEMENT को कोई लेने देना नहीं रहता है, तो इसलिए आप सावधान रहना। तो आज भी हमने वैकेंसी के बारे में डिटेल्स ऐड की है। सबसे पहले जॉब इन्फॉर्मेशन है, अभी कितने जॉब चल रहे हैं रनिंग में, कौन सी जॉब है टाइम PLACEMENT के अंदर वो दिखाता है आपको। प्लांट ऑपरेटर है, प्रोडक्शन इंचार्ज है, फिटर में है, इलेक्ट्रिकल में है, इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन में है, इंस्ट्रूमेंट में है, क्यूसी में, आर एन डी में और क्यूए के लिए है। और उसके बाद में बहुत सारे वैकेंसीज है, तो आपको कांटेक्ट करना होता है, ऑफिस में मिलना होता है, वो सब डिटेल्स मैं आपको ये वीडियो की एंड पे आपको समझाएँगे। अभी जो चल रहा है उसके बारे में आपको बता दिया है कि इस पर आपको बताया फ्रेशर के लिए वैकेंसी है, इसलिए हमने जितनी इन्फॉर्मेशन से आपको शेयर करने वाला हूँ कि आपको थोड़ा आसानी से, अ, पूरी इन्फॉर्मेशन है हम वीडियो में समझाएँगे कि कैसे करना है और इसमें कौन सा क्वालिफिकेशन होना चाहिए। इसलिए हम स्टार्टिंग में आपको बता दिए कि वो सब इन्फॉर्मेशन आपको इसमें से आज हम समझाएँगे कि कैसे उसका एजुकेशन होना चाहिए और लोकेशन कौन सा होना चाहिए। अभी देखो इसमें अभी स्क्रीन पर दिख रहा है वो मैं आपको समझा देता हूँ। एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशन है और इस पर B B tech, diploma chemical engineering, M S C organic chemistry, B S C chemistry, mechanical engineer और उसके बाद electrical engineer, B B tech दोनों चल सकती है। बी बी ए किया होगा और बी कॉम है, एम कॉम है और आई टी आई वाले के लिए। ये अगर आपके इंक्वायरी ये होता है कि बी कॉम वाले और एम कॉम वाला है और बी बी ए किया होगा है, तो ये सबके लिए स्टोर की जगह पे होगा। और उसके बाद में I T I, I T I वाले को आपको पता है, आई टी आई वाले के लिए भी वैकेंसी हम आगे स्टार्टिंग बताया था ऑपरेटर लेवल में ले, ऑपरेटर लेवल के लिए उसमें डिप्लोमा वाले को भी ले लेता है, बी एस सी वाले को ले लेता है, आई टी आई वाले को ले लेता है। और अभी इसमें हम कुछ वैकेंसी ऐड नहीं की है कि क्वालिफिकेशन बारह पास है, आठ पास है, उसके लिए भी हमारे पास जॉब मिल जाती है। तो इसलिए आपको पहले, ए, क्वालिफिकेशन हाई होना चाहिए, तो अगर आपको आसानी से आपको मिल जाएगा। और उसकी बात आपको समझाने वाली बात है एक्सपीरियंस एंड, एंड फ्रेशर के लिए जो इन्फॉर्मेशन है। अभी फ्रेशर के लिए आपको पता है जीटी के लिए वैकेंसी है फ्रेशर के लिए, और एक्सपीरियंस वाले के लिए वन से प्लस है, वन से स्टार्ट होती है और एक साल के एक्सपीरियंस अगर वो आप जीटी किया हो तो एक्सपीरियंस पे काउंट किया जाता है। उसमें कई एम्प्लॉयज ये सवाल पूछती है कि अपने इंडस्ट्री और फार्मास्यूटिकल है और केमिकल प्लांट है और उसके बाद में इंजीनियरिंग है और लेबोरेटरीज है, इस सब डिपार्टमेंट में हमारे पास वैकेंसी रहता है। तो इसकी इन्फॉर्मेशन के लिए हम आपको वीडियोस बना के दे देती है कि उसके लिए आपको पूरी जानकारी मिल जाता है। तो इस पर आपको इसलिए हमने जीटी के बारे में समझा है। जीटी में कई वैकेंसी मेरे पास चल रही है प्रोडक्शन के लिए और क्वालिफिकेशन भी आपको आगे बताया था जीटी के लिए। और उसकी बात आपको बताने वाली बात यही है कि अगर आपको एप्लीकेशन कैसे करने का, एम्प्लॉयज़ हर बार पूछती है कि हम एप्लीकेशन कैसे करेंगे। आसान है, आसान तरीके से एप्लीकेशन होता है। अभी ये जानकारी है, सब लोग एम्प्लॉयज़ हर बार पूछती है कि सैलरी इंफॉर्मेशन जीटी पे कितना मिलेगा और एक्सपीरियंस वाले को कितना मिलेगा। और जीटी पे लिए आपको सीधा बता देता हूँ, अगर स्मॉल कंपनी होगा तो उसका स्टार्टिंग पगार रहेगी Gujarat पर अंदर Ankleshwar के आसपास में, अगर उस पर तेरह हज़ार पाँच सौ से स्टार्ट होती है, तेरह हज़ार पाँच सौ से लेके पंद्रह हज़ार के बीच में आएगा। और उसकी सीटीसी पे काउंट करोगे तो आपका सीटीसी पे बीस हज़ार समथिंग आ जाती है और भी इससे कम भी हो जाती है। और वो और आपकी इसके ऊपर है एजुकेशन और आपकी मार्क के ऊपर है। और अगर समझो अगर एक्सपीरियंस वाला है, एक्सपीरियंस वाले को स्टार्टिंग होता है टू से लेकर अपना बारह पॉइंट फाइव तक हमने काउंट किया हुआ है। आगे भी वीडियोस में बताया था, उसमें स्मॉल कंपनी और बिग कंपनी कोई भी हो तो उस पर एक्सपीरियंस वाले को दे देती है। तो एक्सपीरियंस वाले को भी हमने आगे बताया था आपको, एक्सपीरियंस है वन प्लस होना चाहिए। और जीटी के लिए तो आपको कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। अभी कई एम्प्लॉय सही जानकारी सोचती है कि लोकेशन कहाँ पे रहेगा। ये जॉब लोकेशन है, जॉब लोकेशन Ankleshwar, Jhagadia, Saykha, Dahej, Panoli location में सबसे ज़्यादा वैकेंसी चल रही है। आपको पता है हमारे पास डेली की वैकेंसी की इंफॉर्मेशन अपलोड करती है, तो आपको पता है कि हमारे पास कितनी वैकेंसी चलता होगा, इसलिए हम लोग रोज़ की इंफॉर्मेशन ऐड करती है। और उसके अलावा हमारी ऑफिस भी है, वो भी जानकारी आपको इस वीडियो पे मैं दे दूंगा। तो आपको पहले जानने का है कि लोकेशन Ankleshwar, Jhagadia, Saykha, दहेज, पानोली, ये सब लोकेशन में। और आपको आगे बताया था कौन सी डिपा ये रहता है, उसमें फार्मा या केमिकल दोनों हमारे पास रहता है, उसकी इन्फॉर्मेशन भी हमने आपको दिया हुआ है। तो अभी ये जानना है आपको, तीसरी वाले में आपको पढ़ने वाला है कि आपकी, आपको कैसे एप्लीकेशन करना है। अभी एप्लीकेशन की जो डिटेल्स है अभी स्क्रीन पर दिखेंगे, आसानी से एप्लीकेशन हो सकती है, एप्लीकेशन प्रोसेस है। और उसके लिए आपको टाइम PLACEMENT की ऑफिस में आना है। ऑफिस है F forty seven silver city near bank of Baroda के पास ही है, Ankleshwar Rajpipla road पर Ankleshwar में ऑफिस है। ऑफिस पे विजिट करने से ऑफिस से आपको सारी कंडीशन पता चल जाती है और आपको वहाँ पे रजिस्ट्रेशन की फॉर्म भरना होता है और उसके बाद में आपको इंटरव्यू की लेटर दिए जाएंगे, उस लेटर को लेके आपको कंपनी में जाना है, वहाँ आपका इंटरव्यू होगा। तो कई बार एम्प्लॉयज़ मुझे कई दूर से फ़ोन करते, कई बिहार से हो, यूपी से हो, वेस्ट बंगाल से हो, हर एम्प्लॉयज़ कांटेक्ट कर देता है कि उसको जॉब के बारे में सवाल पूछती है। आप हमारी लोकेशन में आ जाता है तो भी हम आपको इंटरव्यू करवा सकते हैं। अगर आप कहीं दूर से बैठ के फ़ोन करने से कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला, इसलिए आपको हमारी ऑफिस पे आके मिल लेना, तो आपको हम पूरी जानकारी देंगे। और आपको हर बार मैं बताने वाला हूँ, जितने भी जॉबलेस एम्प्लॉयज़ आपके नज़र में रहता है, तो उनको आप ये वीडियो शेयर कर दीजिए कि उनको आसानी से जॉब मिल जाएगा। और उसके बाद मैं बताने वाला हूँ कि कभी भी टाइम PLACEMENT कॉल नहीं करता है, इसलिए आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन रहता है, इसमें अभी दिख रहा है मेरा नंबर, इसमें डाली है, अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा है मेरा नंबर, उस नंबर पे आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं एनी टाइम।